Hello बच्चों, let's read this question. The question says which of the following is an example of passive immunity. Passive immunity वो इम्यूनिटी होती है जिसके अंदर हम क्या करते हैं, पहले से बनी हुई एंटीबॉडीज जो है वो बॉडी में डालते हैं, ठीक है, यानी प्री फॉर्म्ड एंटीबॉडीज को हम क्या कर रहे हैं, बॉडी के अंदर एंटर करवाते हैं, बॉडी के अंदर इंट्रोड्यूस करवाते हैं, तो उसको हम बोलते हैं passive immunity, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम देखें कि passive immunity, अ, कहाँ पे है, कौन सा एग्जाम्पल है, तो फर्स्ट देखते हैं transfer of antibodies from a mother to foetus through colostrum, ठीक है। अब कोलोस्ट्रम से क्या होता है, कोलोस्ट्रम वो मिल्क होता है जो कि लैक्टेशन के इनिशियल डेज में प्रोड्यूस होता है, ठीक है। अब क्योंकि वो बच-, बच्चा, अ, जो है अभी अभी उसका बर्थ हुआ है तो उसके पास किसी भी तरीके का, अ, एंटीबॉडी नहीं होता है, हालाँकि थोड़ा बहुत एंटीबॉडी प्लास-, प्लासेंटा के थ्रू आता है, बट स्टिल कोलोस्ट्रम के थ्रू जो है बच्चे को एंटीबॉडीज मिलता है। तो मदर के जो मिल्क होता है, अ, इनिशियल डेज में लैक्टेशन के, तो उसमें एंटीबॉडी प्रोड्यूस होता है, that is I G A antibody produce होता है कोलोस्ट्रम में, जो कि बच्चे के अंदर जाता है थ्रू मिल्क। तो ये क्या है, एंटीबॉडी प्री पहले से बनी हुई जो मदर की मिल्क में एंटीबॉडी है वो बच्चा कंज्यूम कर रहा है, तो ये passive immunity हो गया, ठीक है। Then be given है administering preformed antibodies in tetanus. Tetanus के केस में किसी को, अ, टिटनस है तो उस केस में भी हम क्या करते हैं, पहले से जो प्रोड्यूस की हुई एंटीबॉडीज़ हैं वो उसमें एंटर करवाते हैं, तो ये भी क्या हो गया, एक तरीके का passive immunity हो गया। Then given है administering antitoxins in case of snake bite, ठीक है। अब स्नेक बाइट के केस में हम क्या करवा रहे हैं, अल-, अ, एंटीबॉडीज़ को एंटर करवा रहे हैं। एंटीटॉक्सिन्स भी क्या है, एक तरीके की एंटीबॉडीज़ ही है जिनको हम एंटर करवाते हैं, ठीक है। अब, अ, एंटीबॉडीज़ को एंटर करा रहे हैं तो उस केस में भी क्या हो जाता है, ये भी एक passive immunity का एग्जाम्पल हो जाता है, ठीक है। ये भी passive immunity का एग्जाम्पल हो जाएगा, तो ये भी करेक्ट हो जाएगा। तो हमारा जो करेक्ट आंसर चला जाएगा that will be option D, all of these. इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आपको ट्वेल्थ की न्यू एनसीईआरटी में पेज नंबर 136 पे मिलेगी। I hope कि आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गया है।